दिन में सिर्फ एक बार ये एक टुकडा पानी में उबाल कर फिलो, सो साल तब सुगरो, कोलोस्ट्रोल, पेट के रो, मोटापा, गठिया, जोडों का दर्द और ये दिल से जुड़ी बिमारियां आपको कभी नहीं होंगे, नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज की इस वीडिय कर इसका सेवन करना है, और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे, तब आपको चमतकारी नतीजे दिखाई देंगे, आपके स्रिर की इम्मून पावर, रोगों से लड़ने की सकती बहुत अधिक बढ़ जाएगी, और बहुत सारी बीमारियां आपके आसपास भी नहीं आएगी दोस्तों आप इसको सुभे, दोपैर या स्यान को किसी भी वक्त पानी में उबाल कर सेवन कर सकते हैं, लेकिन यदि आप इसका सेवन सुभे करेंगे, तब आपको और भी अधिक फाइदे मिलेंगे, लेकिन यदि आप रात को सोते समय इसका सेवन करना चाहते हैं, तब चमतकारी नतीजे दिखाई देंगे दोस्तो ये आपके पाचन के लिए कारगर ओस्ती की तरह काम करता है आपके पाचन किरिया को अच्छी करता है और यदि आपका पाचन सही होगा तो दोस्तो आपको पेट से जुड़ा कोई भी रोग नहीं होगा आपको पेट में गैस, कबज, एस्डिटी, बदहजमी अपज जैसी समस्याई नहीं होगी और हमारी सरीर की बहुत सारी बीमारियों का कान यही समस्याई है अनिंदरा की समस्या दोस्तो अगर आपको अनिंदरा की प्रोब्लम है या फिर आपको अच्छी नींद नहीं आदी तो दोस्तो तब भी ये नुस्का आपके लिए एक कारगर ओस्ती की इतरहें काम करेगा तब आपने इसका सेवन सोने से पहले दूद के साथ करना है और इससे आपको अच्छी नींद आएगी खुबसूरत बालों और तवचा के लिए दोस्तो बालों और स्कीन से जुड़ी लगबग हर समस्या इस नुस्खे से दूर होती है इसका एंटी बैक्टिरियल गूं स्कीन और बालों को इनफेक्शन से बचाता है जिससे आपकी खुबसूरती निकर जाती है आपके चहरे पर जल्दी बुरापा नहीं आता आपके चहरे पर जुरिया नहीं आती यानि आपकी उमर बढ़ने की परकरिया रुक जाती है और आपके बाल भी अच्छे और सुन्दर बन जाते हैं वो जल्दी से तूटते नहीं मजबूत हड़ियों के लिए बाल कर सेवन कर सकते हैं डाइबटीज रो के लिए दोस्तों कई अधिनों में इस बात की पुष्टी होचकी है कि इस नुस्खे में ऐसे कंपाउंट पाई जाते हैं जो बलड सुगर लेवल को कंटोल करने में आपकी मदद करते हैं खासकर टाइब टू डाइबटीज के मरीजों के लिए तो ये एक वरदान की तरहा काम करती हैं ये सरफ आपके सुगर लेवल को ही कंटोल करने का काम नहीं करती बलकि आपको इस डाइबटीज की बिमारी के जितने भी कॉम्पलिकेशन है उन सब से भी बचाने का काम करती हैं दोस्तो यदि आपके सरे में बैड कोलोष्टोल बड़ा हुआ है और आप अपनी इस कोलोष्टोल की प्रेषानी से छुटकारा पाना चाहाते हैं दोस्तो तब भी ये नुस्खा आपके लिए कार्द कर हैं और ये आपके खून की acidity यानि की खून की गंदी को साप करने का काम करेगा आपके cholesterol level को सही करने का काम करेगा जिससे कि आपको कभी cholesterol की समस्या नहीं होगी और जब आपको cholesterol की समस्या नहीं होगी तब ना तो आपकी नवसों में blockage होगी heart blockage होगी और नहीं आपको heart attack आएगा और आपका दिल भी सही तरीके से स्वस्थ रूप से काम करेगा आप पहुत त्रहें के बीमारियों से बचे रहेंगे दोस्तो यदि आपको मुटापा है और आप अपने पेट की चर्वी को कम करना चाहते हैं पेट के साथ साथ कमर और जांगो की चर्वी का भी इलाज करना चाहते हैं तब भी ये एक टुकड़ा आपके मुटापे को कंट्रोल करने का काम करेगा आपकी पेट की चर्वी को पिंगलाने का काम करेगा क्योंकि ये आपके सरी के metabolism को गोश्ट करेगा जिससे की तेज से आपकी पेट की चर्वी कम होगे इसके साथ में आपको हलका वयाम जरूर करना है दोस्तो आज की इस उडिय में हम जिस टुकड़े की बात कर रहे हैं वो टुकड़ा है दालचिनी का टुकड़ा सेहत और खुबसूरती दोनों ही चीजों के लिए दालचीनी का इस्तमाल किया जाता है दालचीनी में मुझूद कमपाउंड कई ओस्तिय गुनों से भरपूर होते हैं जो सेहत और खुबसूरती दोनों के लिए भी बेहत फाइदे बना है यूं तो दालचीनी अपने आप में ही एक अच्छी होस्ती है लेकिन जब आप इसका सेवन पानी में उबाल कर करते हैं तब इससे आपके स्रीर को और भी अधिक फाइदे मिलते हैं या आप इसको दूद में उबाल कर भीते हैं तब इसकी पावर और भी अधिक बढ़ जाती तो दोस्तो, आप दालचीनी के इस एक टुकडे को पानी में उबाल करभीजी। और आपने करना कैसे हैं? चलिए आपको वो भी बताते ही। दोस्तो, आपने इसके लिए दालचीनी के स्टिक का एक छूटा टुकड़ा लेना हैं। जैसे कि ये हमने लिया हो हैं। अब आपने क्या करना है दो गिलास पानी लेकर आग पर उबलने के लिए रखना है और आपनी से एक टुकड़े को उस पानी में डाल देना है और धिमी आज पर आपने उस पानी को कडम करना है और आपने उस पानी को तब तक उबालना है जब तक कि वो पानी दो गिलास आप साथ दिन तक अप इसका सेवन कीजिए, उसके बाद साथ दिन का गैप दीजिए, उसके बाद फिर साथ दिन सेवन कीजिए, यानि लगातार सेवन मत कीजिए, गैप दे दे कर सेवन कीजिए, तो इससे आपको और भी अधिक चमतकारी नतीजे दिखाए देंगे, और दोस्तो यह थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमा इसा भी आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तों